मालो कोई दवाई है वो दुनिया भर में तो बैन है लेकिन भारत में मिल रही है अब भारत में मिल रही है तो जिसको मिलेगी और जिसको जुरूरत होगी या जिसको प्रसकाइब किया जाएगा वो उसको लेगा लेकिन जब आपको पता चले कि ये दुआई जो है दुनिया भर में बैन की गई है तो आपको कैसा लगए है जुरूर एक तिमाग में क्यूस्टन तो जुरूर आएगा कि ऐसा क्यूं है कि दुनिया भर में बैन है और यहां हमें ये मिल रही है ऐसा ये केस 1987 में सुप्रीम कोर्ट ने डिसाइड किया जिसमें 1981-82 में केवला के एक एड़ोकेट विंसेंट उनका नाम था उन्होंने एक Public Interest Litigation Supreme Court में दायर की और उन्होंने कहा कि भारत में जो Drug Manufacturing Companies है में ले वो या तो अमेरिका से संबंदित है या या यूरोप के देशों से संबंदित है या कुछ जापान से भी है तो जो यह देशों कि या इविदेशी कंपनिया है यह भारत के लोगों को एक तरह से exploit करती है और वो दवाईयां भारत में जोर सोर्स से बेज़ती हैं distribute करती हैं manufacture करती हैं जो दुनिया भर के डेफिलप्त देशों में बेन की जा चुकी है और उनका ये कहना था है उन्होंने ये इस बात के थूँ जो है स्पोर्टिंग उनका जो डोकुमेंट था वो ये था कि 1974 में एक हाथी कमेटी रिपोर्ट आई थी और उसमें हाथी रिपोर्ट में ये कहा गया था कि जो विदेशी कंपनिया है ये भारत के लोगों को एक तरह से एक्स्पोर्ट कर रही है और उनके जो हैल्थ के साथ खेल रही है तो उसको उन्होंने बेश बनाते हुए इस पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन को सुप्रिम कोर्ट में फाइल किया उनका कहना ये था कि एक तो जो दवाईयां दुनिया भर के देशों में बंध है या स्पेसिफिकली वेस्टन कंट्रीज में जो बैंड है वो भारत में भी बैंड होनी चाहिए क्योंकि अगर पस्चिमी देशों में कोई जो ड्रग है उसको human body के लिए toxic माना जा सकता है तो भारत में भी उस वेक्ति जो वेक्ति उसको लेगा उसके लिए वो toxic नहीं है और उसके लिए वो toxic है तो एक बात तो यह थी दूसरा यह था उन्होंने यह भी कहा कि इसको proper ढंग से regulation इसका होना चाहिए और consultative committee का जो provision है उसके अनुसार ऐसी दवाईयां और ऐसी दवाईयां बेचने वाले कंपनियां बेन की जाए सरकार को सुप्रिम कोट ऐसी direction issue करें जिसके तहत यह जो विदेशी कंपनियां दवाईयां बनाने वाली भारत के लोगों का exploit कर रही है ऐसा ना कर सके उनके health के साथ खिलवाड ना कर सके ऐसा सब उन्होंने अपनी petition में दिया था इस जो case में जो judgment थी उसमें सुप्रिम कोट ने ban तो नहीं किया ना ही उस territory की तरफ move किया कि वही इन कंपनियों को ban कर दिया जाए लेकिन उन्होंने concern जरूर दिखाए और उस advocate के जो efforts थे उसको appreciate भी किया उसको compensation की तोर पर 5,000 रुपए देने के लिए भी government को और health ministry को direction दी लेकिन उन्होंने साथ ही ये भी कहा कि सरकार इन सब concerns को seriously ले और consultative committee को ये जो issues हैं सब भेजे हैं और उसके हिसाब से consultative committee इन मामलों में direction ले सकती है Supreme Court ने ये भी कहा कि human health जो है वो सबसे paramount चीज है सबसे important चीज है क्योंकि अगर व्यक्ति अगर healthy है तब भी बाकि सब जो दुनिया भर के काम जो व्यक्ति कर सकता है वो कर सकता है otherwise अगर उसकी health सही नहीं है तो वो कुछ भी सही से नहीं कर सकता और ये देखा जाना चाहिए कि कहीं जो भारत में जो बिकने वाली जो दवाईया है अगर दुनिया भर के देशों में अगर वो बैन है तो वो भारत में भी ना बिकें और वो सब जो है consultative committee देखे Supreme Court ने खुद ने ऐसी कोई direction या guidelines issue नहीं की जैसे कई मामलों में Supreme Court guideline let down करता है तो इस मामलों में guideline नहीं थी लेकिन Supreme Court ने ये कहा कि सरकार इन मामलों में देखे और effective regulation, effective law जो है लाए और implement करे समय के हिसाब क्योंकि जो health industry है वो ever changing field है और समय समय के साथ इसमें बदला होते रहते हैं वैसी ही इंडस्टी में जो दवाईयां है या technology है वो बदलती है उसके हिसाब से सरकार भी समय समय पर जो कानून बने हुए इन विवस्ताओं के लिए उनको देखे और उनको अपडेट करें